हमारे साथ में Saket Mishra हैं, श्रावस्ती से बीजेपी के उम्मीदवार हैं। एक परिचय ये भी है कि नृपेंद्र मिश्रा जो प्रधानमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव रहे और इसके साथ में राम जन्मभूमि निर्माण समिति के अध्यक्ष उनके बेटे भी हैं, विदेश से पढ़ करके आए हैं और इस इलाके से वाकिफ हैं और, और पिछले कई सालों से यहाँ पर सक्रिय हैं। साकेत जी, आपसे मेरा पहला सवाल तो ये है कि आपका ये जो चुनाव है, Saket Mishra के लिए सबसे बड़ा मुद्दा क्या है जिस पे आप ये इलेक्शन लड़ रहे हैं?
केवल विकास एक ही मुद्दा है और कोई मुद्दा ही नहीं है। यहाँ पे इस क्षेत्र को जब तक माननीय योगी जी और मोदी जी की सरकार नहीं आई थी, इस क्षेत्र में को समझ लीजिए ऐसा लगता था जैसे अदृश्य है ये। और इस जगह को हम लोग को अगर आगे बढ़ाना है तो जो आकांक्षी ज़िले का पहले दर्जा दिया है माननीय प्रधानमंत्री जी ने, उसके बाद जो माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने लगातार काम किया है, क्योंकि यहाँ पे देवी पाटन का जो मठ है वो भी उस तो उनका थोड़ा लगाव भी है इस इलाके के साथ, जो ध्यान हो रहा है उससे विकास यहाँ आएगा। और विकास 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 मतलब
आपने विकास की बात कही है, लेकिन क्या है साकेत जी कि राम का नाम भी जुड़ जाता है आपके साथ में। नृपेंद्र जी ने जो वहां पर काम किया है उसकी तो चर्चा देश क्या विदेशों में भी है, तो क्या राम भी इशू है आपके लिए? श्रावस्ती का जो परिप्रेक्ष्य उसको देखते हुए राम का मुद्दा?
नहीं, राम तो इशू होंगे ही भारत में। भारत की संस्कृति का अगर कोई बेस है तो भगवान राम की कहानी है, रामचरितमानस है, तो इसलिए राम तो मुद्दा हमेशा रहेगा। सवाल यह है कि धर्म से ऊपर भी राम है, जो कि मैं विश्वास करता हूं, और राम में जो कहा जा रहा है वो कार्य करना है हम लोग को, तो उसमें विकास आता है। और राम तो मुद्दा होगा ही और होना चाहिए। हम लोग की, हम लोग के देश में अगर हम लोग मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रास्ता के, के रास्ते पे चलेंगे तो देश का भी भला होगा। और जो लोग बात करते हैं, जैसे जो माननीय अंबेडकर जी ने भी इस को कहा है कि सामाजिक लोकतंत्र हो, आप रामचरितमानस में जाइए, वही लिखा है कि हर व्यक्ति को अपना काम अच्छे से करना चाहिए, हर व्यक्ति को सम्मान मिलना चाहिए, हर व्यक्ति को अवसर मिलना चाहिए। तो ये सब चीज़ें निकलते, तो राम से अलग तो इस देश में कुछ हो ही नहीं सकता है।
बात ये बताइए कि अभी जो पीएम ने कई बार ये इंडिकेट किया है, कांग्रेस का उन्होंने उदाहरण दिया और ये कहा कि उसका जो मैनिफेस्टो वो शरिया का मैनिफेस्टो, उन्होंने ये भी कहा कि एससी एसटी ओबीसी का हक मार करके मुसलमानों को देने का, ये भी उन्होंने मुद्दा उठाया। आप श्रावस्ती में काम कर रहे हैं, यहाँ पर जो सांसद हैं वो पिछले जो गठबंधन के सांसद, मौजूदा सांसद हैं, तो क्या श्रावस्ती में भी ऐसा कुछ आपने देखा कि हिस्सा एक तबके का मार के दूसरे तबके को दिया जा रहा है, ऐसी कोई चीज़ आपने यहाँ भी नोटिस की?
अब मैं ज़्यादा दूसरों को नोटिस नहीं करता हूँ, मैं जो काम होता है वो करता हूँ। पर मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो इस समय के सांसद हैं उनको माननीय कांशीराम जी की पार्टी ने पिछली बार बहुत अच्छा अवसर दिया था गरीबों को और वंचितों को आ, काम करने के लिए, उनके उनके लिए काम करने के लिए। राजनीतिक कारणवश उन्होंने उनको भी छोड़ दिया और आए नहीं कभी यहाँ पे और छोड़ करके अब समाजवादी में पार्टी में चले गए हैं। तो मुझे ये लगता है कि वो वंचितों को एक आंकड़ा समझते हैं, वंचितों के लिए काम करने की बात नहीं सोचते हैं।
ठीक है, आ, ये आज चुनाव प्रचार का अंतिम दिन है। एक बात मुझे ये समझाइए कि ये चुनाव किस दिशा में जाता हुआ आप दिखाई दे रहा है आपको आज की तारीख में?
मुझे पूर्ण विश्वास है कि माननीय मोदी जी और माननीय योगी जी ने जो कार्य किया है पिछले दस और सात साल में, वो जनता को के लिए लाभदायक तो है ही, पर जनता में विश्वास आ गया है कि अगर इस देश का विकास होना है तो केवल मोदी और योगी की डबल इंजन सरकार से होगा। और मेरी आशा है कि जो कार्य मैंने आठ साल से किया है यहाँ पर, जिसमें से काफ़ी समय तो बिना किसी पद या ओहदे के किया था, वो भी जनता को भाएगा। तो तीनों की कॉम्बिनेशन है तो
एक बात मुझे और बता दें, आप विदेशों से पढ़ करके आए हैं, आपने काम किया विदेशों में इनफैक्ट, और बैंकिंग सेक्टर में आपने बड़ा काम किया है। एक राहुल गांधी का बयान बड़ा चर्चित है अर्थव्यवस्था को लेकर के, वो ये कहते हैं कि हमारी सरकार बनेगी और खटाखट खटाखट एक एक लाख रुपए सबके में आना शुरू हो जाएंगे और अदानी अंबानी की सरकार है, हम उनसे लेंगे, सबको एक एक लाख रुपया गरीबों में एक एक लाख रुपया दे देंगे। ये जो बातें हैं कितनी वाइबल आपको दिखती हैं?
इन्हीं बातों, मतलब वो परिवारवाद करते हैं, पर उनको कभी-कभी अपने जो उनकी दादी थी उनकी गलतियों से सीखना चाहिए। जो बैंक नेशनलाइजेशन हुए थे, जिस तरह से किए गए थे, होना ना होना वो तो अलग बात है, पर जिस तरह से किए गए थे, जब उद्योग को, जब उद्यमियों को डराया जाता है तो वो तुरंत भाग करके चले जाते हैं विदेशों में। दूसरा, सामाजिक न्याय ज़रूरी बहुत है, पर सामाजिक न्याय के साथ असली विकास तब होता है जब वंचितों को अपने पैर पे खड़ा किया जाए। और तीसरा, हो सकता है उनके पास कोई जादुई, क्योंकि वो काफ़ी जादुई प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं, हो सकता है उनके पास कोई कमरे में मनी प्लांट वगैरह हो। विकास एक बार वो अपने पॉकेट में खोज रहे थे, तो इस बार हो सकता है उनके पास पैसा इतना आ गया हो जो कि वो सबको एक लाख रुपए दे देंगे।
आपने कहा जादुई प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं उनको।
वो जादू करते हैं ना, जो विकास पॉकेट से निकालते हैं और अब एक एक लाख रुपए सबको देंगे, तो ये सब जादू ही होता है। क्योंकि जो आपने देखा है, जैसे कोविड जब हुआ था, सबने कहा कि जाके पैसा फेंकना शुरू कर दीजिए, पर इस सरकार ने माननीय मोदी जी के मार्गदर्शन में लगातार धैर्य के साथ और एक नियोजित तरीके से लोगों को मदद की, जिसकी वजह से हमारे देश की आर्थिक व्यवस्था ठीक ठाक है।
राहुल वगैरह, राहुल जी वगैरह के साथ मुझे लगता है कि वो लोग अध्ययन कम करते हैं थोड़ा सा, और जो बोल दिया जाता है उनको बोलने को तो बोल देते हैं, अपना शायद जितना उनको करना चाहिए अध्ययन वो नहीं करते हैं।
लेफ्ट ओरिएंटेशन वाली बातें आ रही का जो विरासत टैक्स की बात पीएम ने भी कही, जो बीजेपी भी कह रही है, आपकी पार्टी कह रही है कि विरासत टैक्स जो सैम पित्रोदा का था, आप तो वहाँ से आए भी हैं, विदेशों से काम किया, ये क्या विरासत टैक्स का आपको दिखता है क्या कुछ ऐसा प्रारूप यहाँ पर तैयार करने की कोशिश हो रही है, ऐसा कोई कर भी सकता है क्या यहाँ पर हिंदुस्तान में?
देखिए, हिंदुस्तान में वो लोग कभी सरकार में ही नहीं आएंगे, क्योंकि
कभी सरकार में नहीं आएंगे, ये आगे भविष्यवाणी कर रहे हैं आप।
मैं आज भविष्यवाणी कर रहा हूँ, जो इस हालत में जिस तरह से वो लोग चलते हैं वो देश को और समाज को टुकड़ों टुकड़ों में बांट करके, जिससे ध्यान सबका एक अलग-अलग मुद्दों में हो, विकास पे ना हो, इसलिए वो बांटने की कोशिश करते हैं। और जब तक वो समाज को बांटेंगे ये देश उनको नहीं आने देगा सरकार में। तो पहली तो बात है कि वो नहीं होना। दूसरा, जो विरासत का टैक्स है वो अलग देशों की अलग परिस्थितियां होती हैं, उनके अनुसार काम किया जाता है। हमारे देश में विरासत टैक्स अगर आप करेंगे तो फिर से हमारे देश से जो पैसा बाहर भागा था, वो मैं फिर से कहूँगा, उनकी दादी से उनको सीखना चाहिए कि जो लोग, जब लोगों को विश्वास नहीं होता है कि अपने कार्य करके वो जो बचाएंगे वो उनके लिए होगा, और दूसरा विश्वास नहीं होता है कि टैक्स देने में किसी को खराबी नहीं है, अगर देश में काम हो रहा है तो टैक्स देंगे, पर अगर वो टैक्स किसी गलत व्यक्ति को दिया जा रहा है तो उससे लोगों की भावनाएं तो होंगी ही, पर लोगों का विश्वास टूट जाता है सरकार में।
दो बातों का जवाब और दे दीजिए आप। ये जो आरक्षण को लेकर के इतना ज्यादा विपक्ष की ओर से कहा जा रहा है कि ये सरकार आरक्षण समाप्त कर सकती है संविधान संशोधन करके, आपका आरक्षण को लेकर क्या रुख है? कि आप बड़ा ही एक, आपने हर तरह का एटमॉस्फेयर देखा है, विदेशों का देखा है, श्रावस्ती में आप काम कर रहे हैं पिछले सात आठ सालों से, आपका क्या रुख है आरक्षण के इशू पर?
मैं तो केवल मोदी जी को, कल मोदी जी श्रावस्ती आए थे, उन्होंने खुल के कहा कि आरक्षण के लिए वो मरती दम तक लड़ेंगे, और मैं भी उसमें पूर्णतः विश्वास करता हूं। दूसरी चीज ये है कि आरक्षण तो इस सरकार ने बढ़ाया है, आर्थिक आरक्षण जो बढ़ाया है, महिलाओं के लिए जो 33% आरक्षण किया है राजनीतिक रूप में बढ़ाया गया है। तो इस सरकार में तो वंचितों को देख करके उनके हक जो 70 साल से नहीं दिए गए हैं उसके लिए आरक्षण बढ़ाया जाएगा। तो बढ़ रहा है, कम होने की तो कोई मुद्दा ही नहीं है। अब किसी को मन में कुछ बोलना हो तो, तो ज़रूरी है बोलना, तो बोलेंगे।
आप ये कह रहे हैं बढ़ा है इस सरकार में आरक्षण।
जी, इकोनॉमिक जो, जो वीकर सेक्शंस के लिए बढ़ाया है तो आरक्षण तो बढ़ाया गया है।
आखिरी सवाल, क्या Saket Mishra, अगर सरकार आती तो अपने आप को मोदी थ्री पॉइंट की कैबिनेट में भी देखना देखते हैं?
बिल्कुल नहीं, हमारी पार्टी में पहली तो ऐसी मानसिकता नहीं है। ये तो छोड़िए, मंत्री तो बाद की बात है, टिकट के पहले भी इस पार्टी में केवल एक चीज़ कही जाती है कि आप जाकर के काम करें। आठ साल से मैं काम कर रहा हूँ, एक बार भी किसी ने टिप्पणी नहीं की कि आपको टिकट मिलना है नहीं मिलना है।
तो आपको ये काम आठ साल का यहाँ, उसके पीछे आठ साल का बैकग्राउंड है आपका श्रावस्ती में, आपने काम किया आठ साल।
जी, तो इसलिए मंत्री पद अगर कोई मेरे से पूछे तो मैं तो कहूँगा कि मुझे एक डेढ़ साल सोचना भी नहीं, कुछ नहीं चाहिए सांसदी के अलावा, क्योंकि मुझे जनता की जो तुरंत की जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा करना है। तो इन सब चीज़ों पे मैं सोचता नहीं हूँ। मुझे कहा जाता है काम करने को, मैं मोदी जी के मोदी 3.0 में एक उनका अनुशासित सैनिक हूँ और काम करूँगा।
हम गए पॉलिटिक्स में या अभी भी कुछ अलगाव लगता है? कहाँ कहाँ से आप पढ़ करके और काम करके अब यहाँ लौटे हैं, एक श्रावस्ती जैसे इलाके में काम कर रहे हैं जहाँ बहुत सारी समस्याएं चैलेंजेस।
नहीं, अलगाव है, पर मुझे वो अलगाव अच्छा लगता है क्योंकि मैं पारंपरिक व्यावसायिक राजनीति नहीं करना चाहता हूँ। मैं यहाँ आया हूँ परिवर्तन करने के लिए और परिवर्तन करूँगा। उसमें प्रेरणा मुझे मिलती है माननीय मोदी जी से। वो भी जो व्यावसायिक नेता हैं उनकी तरह नहीं है, वो आ करके बदलाव लाएंगे। मैं भी छोटे से रूप में यहाँ पे अपना योगदान करना चाहता हूँ कि पाँच साल बाद या दस साल बाद लोग कहें कि साकेत आए थे और साकेत ने यहाँ पे सुधार किया।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो हमारे साथ में Saket Mishra अपना विजन बताते हुए और, और इस बात पर जोर दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी का जो विजन है और सीएम योगी का जो रास्ता है वो रास्ता जीत को सुनिश्चित करेगा। और राहुल गांधी के बारे में भी कह रहे हैं कि जादुई व्यक्ति हैं और जिस तरह से राहुल गांधी अपनी व्याख्या कर रहे हैं अर्थव्यवस्था को लेकर के, उसकी भी जो ज़मीनी हकीकत है वो बयां कर रहे हैं। कैमरा सुनील पांडे के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABP news, श्रावस्ती।